Hello student, Ramratan study YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम हिंदी में मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे उपसर्गों को। इससे पिछले वीडियो में हमने संस्कृत के उपसर्गों को पढ़ा बहुत डिटेल से। संस्कृत में कुल 22 उपसर्ग होते हैं, उन 22 उपसर्गों को हमने एक एक करके पढ़ाया है। फिर इसके बाद हमने हिंदी के संपूर्ण उपसर्ग, जितने भी हिंदी के उपसर्ग होते हैं उनको पढ़ाया है। आज हम पढ़ेंगे विदेशी भाषा के उपसर्ग। जो विदेशी भाषा के उपसर्ग हैं उनको पढ़ेंगे। जो विदेशी भाषा अरबी और फारसी भाषा से जो बनने वाले शब्द हैं हिंदी में, उनको देखेंगे। और उपसर्गों से जरूर एक दो प्रश्न जरूर पूछा जाता है। और आज हम ये देखेंगे कि इनको जल्दी कैसे पहचानें कि विदेशी भाषा में कुल कितने उपसर्ग हैं, उनको देखेंगे, उदाहरण सहित समझेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले विदेशी भाषा के उपसर्ग। तो विदेशी भाषा में कुल सत्रह उपसर्ग है। तो देखो सबसे पहले कौन कौन सा है? बा, बड़ा बा, बे, बद, बर, बिल, बिला, ला, कम, ना, खुश, एन, सर, गैर, हम, हर, नेक। तो ये जितने, ये जो यहाँ पर शब्द लिखे हुए हैं ये उपसर्ग हैं। और ये किस भाषा के शब्द हैं? ये विदेशी भाषा अरबी और फारसी, फारसी भाषा के शब्द हैं। जिन शब्दों में यदि ये शब्द दिखने को मिल जाए तो समझ जाना कि वो हिंदी भाषा के शब्द नहीं है, वो विदेशी भाषा के शब्द, अरबी भाषा, अरबी फारसी भाषा के शब्द हैं। उन अरबी फारसी भाषाओं के शब्दों का प्रयोग हम हिंदी में करने लगे हैं। जैसे, जैसे हम कहें बेईमान, बेइज्जत, बेनकाब, ये सारे के सारे शब्द हम हिंदी में प्रयोग करते हैं, लेकिन ये हिंदी भाषा के शब्द नहीं है, ये विदेशी अरबी और फारसी भाषा के शब्द हैं। तो हम इसमें आपको और भी एक चीज़ क्लियर होगी, कौन से शब्द किस भाषा के हैं, तो उपसर्गों से आपको क्लियर हो जाएंगे। तो वीडियो को जरूर पूरा देखें, ठीक है। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले इनका अर्थ समझते हैं। बा का अर्थ होता है सहित, बा का अर्थ भी होता है सहित, बे का अर्थ होता है रहित, बद का अर्थ होता है बुरा, बर का अर्थ होता है ऊपर या पर या बाहर, ठीक है। अगला आता है बिल का अर्थ होता है साथ में, बिला का अर्थ होता है बिना, ला का अर्थ होता है बिना, कम का अर्थ होता है न्यून या हीन, ना का अर्थ होता है नहीं या बिना, खुश का अर्थ होता है प्रसन्न या अच्छा, एन का अर्थ होता है पूरा या ठीक, सर का अर्थ होता है मुख्य या अच्छा, गैर का अर्थ होता है सहित या भिन्न, सहित या बिना होगा, ठीक है ना। अगला हम का अर्थ होता है साथ या समान, हर का अर्थ होता है प्रत्येक, और नेक का अर्थ होता है अच्छी तरह। और अगर देखा जाए हिंदी भाषा में हमारे पांच व्यंजन वर्ण ऐसे हैं जिनको हमने विदेशी भाषाओं से ग्रहण किया है, वो है आपके का, ख, ग, ज और फ। का, ख, ग, ज और फ, जो हिंदी में इन व्यंजन वर्णों को हमने शामिल किया है, इन्हें आगत व्यंजन कहा गया है। ये अरबी और फारसी भाषा से ग्रहण किए गए हैं। इनके नीचे जो बिंदी लगी है यहाँ पर, इनके नीचे नुक्ता कहते हैं। इनके नीचे क्या लगा होता है? नुक्ता लगा होता है, ठीक है।
जिन शब्दों में यदि ये का, खा, ग, ज और फा के नीचे नुक्ता लग जाए तो समझ जाना वो अरबी और फारसी यानी विदेशी भाषा का शब्द है। तो अभी हमने देखा है, यदि आपको ये विदेशी भाषा के सत्रह उपसर्ग आपको यदि दिमाग में याद हैं तो आप किसी भी शब्द को आसानी से पहचान सकते हो कि ये अरबी फारसी भाषा का शब्द है या हिंदी भाषा। चलिए हम देखते हैं, इनको एक डिटेल से समझते हैं। सबसे पहले पढ़ेंगे बा उपसर्ग। बा का अर्थ होता है सहित। बा का अर्थ क्या होता है? सहित। बा का अर्थ होता है सहित। बा प्लस शर्ते से हो जाएगा बसरते। बा का अर्थ होता है सहित, शर्ते का होता है शर्ते। बा प्लस शर्ते से क्या हो जाएगा? बसरते, यानी शर्त के साथ में। अरे भाई साहब बसरते है ना, जब बसरते बोलते हैं तो शर्त के साथ में बोलते हैं, शर्त सहित, है ना। बखूबी, तो बा प्लस खूबी तो हो जाएगा बखूबी। बा प्लस खूबी से क्या हो जाएगा? बखूबी, यानी खूबी के साथ या खूबी के सहित, ठीक है। तो इनके ये अर्थ होते हैं। हिंदी में हमें हिंदी को रटना नहीं, हमें हिंदी को समझना है कि उनके अर्थ कैसे निकल के आते हैं। देखो बड़ा बा का अर्थ होता है सहित, बा प्लस कायदा तो यह बा कायदा यानी कायदा सहित, कहते हैं बाकायदा, कायदे के साथ आना, कायदे के साथ बैठना, कायदे के साथ बोलना और कायदे के साथ रहना, कायदे के सहित रहना। तो बा प्लस कायदा से क्या हो जाए? बाकायदा, यानी कायदे के सहित। बा प्लस इज्जत तो बाइज्जत हो जाए। बा प्लस इज्जत से क्या हो जाए? बाइज्जत, यानी इस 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 व्यक्ति को एक बाइज्जत बरी कर दो, यानी इज्जत के साथ उसको विदा कर दो या उसको निकाल दो, ठीक है ना। बाइज्जत यानी इज्जत के साथ, इज्जत सहित, ठीक है। तो बे का अर्थ होता है रहित, बे का अर्थ होता है रहित। बेदर्द, बे का अर्थ होता है रहित या बिना का। बे का अर्थ हम रहित में प्रयोग कर सकते हैं और बिना के लिए प्रयोग कर सकते हैं। बेदर्द यानी दर्द रहित, यानी बिना दर्द के। बे प्लस दर्द से क्या हो जाएगा? बेदर्द। तो बेदर्द में उपसर्ग कौन सा हमारा? बे मूल शब्द क्या? दर्द, यानी बिना दर्द को हम बोलते हैं बेदर्द। बेवफा है ना, है ना, बेवफा, जो वफा ना करे उसको कहते हैं बेवफा। तो यहाँ पर हो जाएगा बेवफा, यानी वफा के रहते, यानी वफा ना किया हो, ठीक है ना। अगला तो बदनाम, बद का अर्थ होता है बुरा, बद का अर्थ होता है बुरा, यानी बद प्लस नाम से क्या हो जाएगा? बदनाम। अब इसका अर्थ समझ में आया, बद, बद का मतलब बुरा नाम, जिसका बुरा नाम हो जाए उसको हम कहते हैं बदनाम, बदनाम हो गया, ठीक ना, बुरा नाम हो गया। बदकिस्मत, बद मतलब बुरी, बुरी किस्मत को क्या बोलते हैं? बदकिस्मत, बद किस्मत। अगला देखो जरा, बर का अर्थ होता है ऊपर या पर या बाहर। बर का अर्थ होता है बरखास्त, तो हो जाएगा बर खास्त, यानी बर्खास्त कर दिया, उसे बाहर निकाल दिया। तो इसका अर्थ बर का ऊपर प्रयोग हम ऊपर के लिए करते, पर के लिए करते, बाहर के लिए। तो बर प्लस खास्त यानी बर्खास्त कर दिया, उसको बाहर निकाल दिया। बर प्लस दास यानी बर्दाश्त से बाहर है, तो उसको बोलते बर्दाश्त कर रहे।
बर्द प्लस दास से बर्दाश्त। बिल का अर्थ होता है साथ, बिल का अर्थ क्या होता है? साथ। तो बिल्कुल यानी बिल्कुल, हाँ ठीक, बिल्कुल ऐसा काम करना, बिल्कुल हम करेंगे, साथ में करेंगे ना, बिल्कुल। अगला आता है बिला। बिला का अर्थ होता है बिना, बिला का अर्थ होता है बिना ना, बिला का अर्थ होता है बिना। बिला का प्रयोग हम बिना के लिए प्रयोग कर सकते हैं। बिना का जैसे बिलासक यानी जो हो जाएगा बिलासक, बिलासक, तो बिलासक का अर्थ हुआ बिना शक के को तो बिना शक ना, बिलासक मतलब बिना शक के। बिला कानून यानी बिना कानून के, बिला को समझे बिला कानून, ठीक है, बिना कानून के। ला का अर्थ होता है बिना, ला का अर्थ के भी प्रयोग किया बिना, जैसे ला इलाज, ला इलाज यानी बिना इलाज के, उसको ला इलाज बोलते हैं। ला इलाज का मतलब होता है लाई लाज, ला इलाज का अर्थ होता है बिना इलाज के। ला बारिश यानी ला का अर्थ बिना, बिना बारिश को हम क्या बोलते हैं? ला बारिश, तो हो जाएगा ला बारिश, बिना बारिश के होते लावारिस। कम का अर्थ होता है कम, कम उपसर्ग का अर्थ होता है कम या हीन, कम जोर यानी बहुत कमजोर है, पतला है, उसको बॉडी में कमी है तो कमजोर। कम का मतलब हीन है यानी पतला है, दुबला पतला। कम अक्ल, बिना अक्ल के, कम अक्ल के, कम प्लस अक्ल से क्या हो जाए? कम अक्ल, यानी कम अक्ल है उसके, बिना अक्ल का, ठीक है, कम अक्ल है। और ये सारे के सारे जो शब्द लाइलाज, लावारिस, कमजोर है ना, और बाइज्जत, ये सारे विदेशी भाषा के शब्द, हिंदी भाषा के शब्द नहीं है। लेकिन इन शब्दों को हम हिंदी में इतना ज़्यादा प्रयोग करने लगे, हमें ऐसा लगने लगा कि जो स्वयं हिंदी भाषा के शब्द है। एक्चुअली हिंदी भाषा के शब्द नहीं है। यहाँ तक कि जो हमारा हिंदी है, हिंदी शब्द, वो भी हिंदी भाषा का शब्द नहीं, वो भी फारसी भाषा का शब्द है, ध्यान रखना। ना का अर्थ होता है नहीं, मतलब ना प्लस लायक, जो लायक ना हो उसे हम क्या बोलते हैं? नालायक, ठीक है। ना मुराद यानी ना का तो बिना, यानी बिना मुराद को हम बोलते हैं ना मुराद, यानी उसकी मुराद पूरी नहीं, ना मुराद। अगला आता है खुश। खुश का अर्थ होता है अच्छा या प्रसन्न, खुश का अर्थ होता है अच्छा या प्रसन्न। तो खुश मिजाज को समझना, अच्छी मिजाज का यानी खुश मिजाज यानी अच्छा मिजाज वाला, हंसमुख इंसान, प्रसन्न इंसान। खुशहाल मतलब अच्छा हाल, खुशी हाल, खुशहाल को बोलते हैं सब लोग प्रसन्न वाले हाल में, तो खुशहाल या अच्छा हाल है, ठीक है ना। अगला देखिए एन, एन का अर्थ होता है ठीक या मौका पर, पूरा, एन का अर्थ होता है पूरा या ठीक, मतलब एन मौके पर पहुंच गए, कहते हैं एन मौके पर पहुंच गए। एन मौके का पहुंच, एन मौके का मतलब होता है ठीक मौके पर पहुंच गए, एन मौके पर मतलब होता है ठीक मौके पर, एन वक्त मतलब ठीक वक्त पे, एन वक्त, एन का अर्थ क्या होता है ठीक के लिए कहते हैं, एन मौका से मतलब ठीक मौके पर पहुंच गए, एन वक्त मतलब ठीक वक्त पर पहुंच गए। अगला आता है सर। सर का अर्थ होता है मुख, जो इंसान समाज में चार लोगों के बीच में जो मुख्य होता है, स्पेशल होता है, उसी को हम सर लगाते हैं। जैसे गांव में बहुत सारे लोग होते हैं और उसमें पंच सरपंच है नहीं, जो मुख्य आदमी को बोलते हैं सरपंच, ठीक है ना, जो मुख्य आदमी। सरताज यानी जो मुख्य आदमी को होगा उसी के ऊपर ताज सजेगा तो उसको बोलते हैं सरताज, ठीक है। तो इस तरह सरपंच, सरताज, ये सारे के सारे अरबी और फारसी भाषा के शब्द है। अगला देखिए गैर कानूनी, तो गैर का अर्थ होता है बिना, यानी बिना कानून को कहते हैं गैर कानूनी। गैर कानूनी मतलब बिना कानून के। गैर जिम्मेदार, बिना जिम्मेदार को बोलते हैं गैर जिम्मेदार। गैर का अर्थ बिना के लिए प्रयोग किया, गैर प्लस जिम्मेदार से कहते हैं गैर जिम्मेदार। इन सभी में सीधे सीधे संयोग हो रहा है, सारे के सारे सीधे जुड़ रहे हैं। हम प्लस राज, हम मतलब साथ में, तो हो जाएगा हम राज। हम सफर यानी साथ में सफर करते हैं, जो जो लोग जीवन में साथ में रहते हैं उसको हम सफर बोलते हैं, जो हमेशा समान रहे, साथ में रहे, हम सफर। हर का अर्थ होता है प्रत्येक, हर का अर्थ होता है प्रत्येक। जैसे हर प्लस रोज से क्या हो जाएगा, हो जाएगा हर रोज। अगला हर प्लस घड़ी से हो जाए प्रत्येक घड़ी यानी हर घड़ी। एक और बचा आपका नेक। नेक का अर्थ होता है अच्छा। नेक का प्रयोग हम किसके लिए प्रयोग करते हैं, अच्छे के लिए। जैसे यहाँ पर हम लिख दें, यहाँ पर नेक का अर्थ होता है अच्छे के लिए। जैसे यहाँ पर लिखा नेक, नेक दिल, तो नेक दिल का मतलब होता है अच्छे दिल वाले को क्या बोलते हैं हम, नेक दिल बोलते हैं। अच्छे दिल वाले को क्या बोलते हैं, नेक दिल। ध्यान रखना, नेक का अर्थ होता है अच्छा, नेक दिल का मतलब होता है अच्छा दिल वाला यानी नेक दिल। नेक राय मतलब अच्छी राय पे, ठीक है। तो इसमें आज हमने इसमें कंप्लीट विदेशी भाषा के उपसर्गों को पढ़ा है और ये जितने भी सारे शब्द जो बने हैं, और भी बहुत सारे शब्द होते हैं, लेकिन हमने आपको इसमें एक समझाने के आधार पर हमने बताया है। और यदि आपको जो अच्छे से याद है तो आप किसी भी शब्द को पहचान सकते हो, जो हिंदी भाषा का शब्द है कि अरबी भाषा का शब्द है और कौन से शब्द में कौन सा उपसर्ग है। इस चैनल पर हम आपको कंप्लीट हिंदी का इसी तरह से वीडियो वो इसी तरह से सिलेबस कराएंगे। तो आप यदि नए हो तो आप चैनल को इसी तरह की वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में।